हम यहाँ Rajghir में བྱ་རྒོད་ཕུང་པོའི་རི, the Vulture peak, जहाँ भगवान बुद्ध ने pragyapramita हृदय सूत्र, ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པའི་མདོ सुंचे किए, ये वही जगह बताते हैं, Vulture peak, བྱ་རྒོད་ཕུང་པོའི་རི। और ये स्थान जो है बताते हैं कि ये वही जगह था जहाँ pragyapramita हृदय सूत्र का जो है, जो टीचिंग्स भगवान बुद्ध के मौजूदगी में आर्य शारिपुत्रा के निवेदन पे आर्य अवलोकितेश्वरा འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་དབང་ཕྱུག ने जो है pragyapramita हृदय सूत्र का जो है टीचिंग्स दिए थे, जिसको महायाना buddhism का जो है एसेंस, अल्टीमेट एसेंस जो है कहा जाता है। मुझे His Holiness Dalai Lama जी के कई टीचिंग्स में ऐसे भी कहते हुए सुना कि जो दूसरे जो टीचिंग्स है, जो buddhism के जो है कुछ सिद्धांत है, शील है, कुछ हद तक समाधि है, वो सब जो है लगभग जो है अन्य धर्मों से मिलता जुलता है, क्योंकि हर धर्म जो है अच्छाई को करने के लिए कहते हैं, बुराई से बचने के लिए कहते हैं, हृदय साफ रखने के लिए कहते हैं, दिल साफ रखने के लिए कहते हैं, लोगों का भलाई करने के लिए कहते हैं, बुरे कामों से जो है दूर रहने के लिए कहते हैं। तो buddhism बाकी रिलीजन से जो है अलग कहाँ होता है, बाकी रिलीजन से ऊपर कहाँ उठ जाता है, वो पूछने से pragyapramita हृदय सूत्र जो शून्यता के कंसेप्ट को जो है यहाँ इसी जगह पे Vulture peak पे आर्य सारिपुत्रा के रिक्वेस्ट पे आर्य अवलोकितेश्वरा ने जो है यहाँ pragyapramita हृदय सूत्र के जो है टीचिंग्स को दिए थे। और उस टाइम इसी जगह पे भगवान बुद्ध भी मौजूद थे और वो ངོན་པའི་ཏིང་ངེ་འཛིན में थे, डीप मेडिटेशन में। और ऐसे माना जाता है कि भगवान बुद्ध के ही जो है मेडिटेशन के दौरान ही उनके जो है विश से, उनके ब्लेसिंग से जो है शारिपुत्रा के मन में जो है ये क्वेश्चन पूछना जागा कि pragyapramita हृदय सूत्र का अगर हम समझ, समझने की कोशिश किया जाए तो क्या समझे। तब फिर बुद्धा के ही ब्लेसिंग से, बुद्धा के ही इच्छा के अनुसार अवलोकित आर्य अवलोकितेश्वरा फर्स्ट चैनल वांगचुक ने जो है pragyapramita हृदय सूत्र का जो है टीचिंग्स यहाँ दिए थे। और जब ये टीचिंग्स ख़त्म हुए और उसका जो मंत्र है, ओम गाते गाते प्रागाते प्रासंगाते बोधि सोहा, <clears throat> उसके बाद बुद्धा डीप मेडिटेशन से की अवस्था से बाहर आके लेक्सो लेक्सो रिस्की पु लेक्सो तेते जिनो, हाँ अवलोकितेश्वरा बिल्कुल वैसे ही है जैसे आपने कहा। जितने भी जो है बुद्धा पास्ट में गुजरे हैं, प्रेजेंट में हैं और फ्यूचर में आएंगे, <clears throat> वो सब pragyapramita के जो है कृपा से ही, pragyapramita के रियलाइजेशन से ही, शून्यता के कंसेप्ट से ही जो है <clears throat> बुद्धा बनाए हैं और उसी अवस्था में रहने वालों को ही बुद्धा मानते हैं। इसलिए pragyapramita हृदय सूत्र जो है सारे बुद्धा और बोधिसत्वास के जो है माँ है, युम छेनबो, <clears throat> the great mother. तो ये वही जगह है। अभी यहाँ ये दोनों जो है यहाँ थोड़ा सा दिया बत्ती जला रहे हैं। यहाँ का जो है नज़ारा जो है बहुत शानदार है। ऊपर जो है जापानीज पीस पगोडा या शांति स्तूपा का ये देखिए, ये टॉप जो है यहाँ से दर्शन हो रहा है। और ठीक उसी के सीट में यहाँ नीचे ये जगह जो है मौजूद है। ये हालांकि जगह जो है बहुत वास्ट नहीं है, इलाका बहुत शानदार है, पूरा हरियाली से भरी हुई है, छोटे मोटे पहाड़ है, बहुत ऊंचे पहाड़ नहीं है, लेकिन हरियाली जो है बहुत अच्छे हैं। और ये जो है ऐसे घुमाए तो ये जो चट्टान है, ये जो पहाड़ है, ये एक तरीके से जो है ऐसा लगता है जैसे एक बहुत बड़ा वल्चर गिद्ध या गरुड़ जो है पहाड़ी के ऊपर जो है बैठे हुए हो। अगर हम इसके ऊपर फोकस करें तो देखिए जैसे ऐसे लगता है ना जैसे कि एक वल्चर बैठा हुआ हो, शायद इसीलिए जो इसको Vulture peak बोलते हैं। तो ये है ये और इसके चारों ओर का नज़ारा ऐसे है। ये ये ऊपर जापानीज शांति स्तूपा, जहाँ हम जाके आए हैं, उसी के यहाँ साइड से जो है नीचे उतरने के लिए रिज के साथ साथ जो है सीढ़ियाँ हैं और ये सीढ़ियाँ जो है नीचे की ओर जाता है। और यहाँ से एक डाइवर्जन, एक छोटा सा डाइवर्जन जो है यहाँ से है, ये एक देखिए यहाँ से, यहाँ से ये ऐसे आके इसी जंगल के साथ साथ जब आप आओगे तो इधर से जो है यहाँ से जो है इसका रास्ता है ये। और यहाँ बीच में जो है इसी चट्टान के नीचे जो है दो दो गुफाएं भी है। और मान्यता ऐसे है कि bodhgaya में चंचुक जोनचिंग के नीचे फाइनली वन बाई तिंगिजिंग में बैठने से पहले बुद्धा जो है इन इलाकों में भी, इन गुफाओं में भी जो है मेडिटेशन वगैरह और दूसरे जो है तपस्या करते रहे। तो ये Vulture peak है और यहाँ सिर्फ ये एक चबूतरा है, उसके अलावा और कुछ नहीं है। और इतना बड़ा भी नहीं है जगह, छोटा सा है। अब उस टाइम जो है शायद ज़्यादा रहा हो, वरना उस टाइम जो है pragyapramita हृदय सूत्रा में कहा गया है कि चंचु सेनपा तंग संज्ञा तंग चंचु सेनपा तंग ला तंग मी तंग ला तंग टिजार चस्पे जिकतेन ई रंग से चुमदान दस की सूंस पला ngон बरस्तो करके। तो ला तीजा ये सब तो खैर कहीं भी बैठते होंगे, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा लोग यहाँ बैठने का जो है वैसे आज के स्थिति में गुंजाइश नहीं है, छोटा सा जगह है। यहाँ इसके बाहर भी जो है देखिए कोई बहुत ज़्यादा स्कोप नहीं है, लेकिन है बड़ा ये जो Vulture peak है, बहुत ही यहाँ आने के बाद हमें फील होता है कि इस जगह का कितना इम्पोर्टेंस है। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हो। बुद्धम शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि, संघम शरणम गच्छामि। ओम गाते गाते प्रागाते प्रसंगते बोधिये सोहा।